Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हॉल टिकट या कहें Admit Card के बारे में। दिसंबर दो इक्कीस टर्म एग्जाम के लिए हॉल टिकट कब रिलीज किया जाएगा? जैसा कि आप लोगों को पता है कि IGNOU ने दिसंबर दो इक्कीस टर्म एग्जाम का डेट डिसाइड कर दिया है। दिसंबर दो इक्कीस टर्म एग्जाम चार मार्च से ग्यारह अप्रैल के बीच में कंडक्ट करवाए जाएंगे। डेट शीट भी रिलीज कर दी गई है, एग्जाम फॉर्म फिलअप भी हो चुका है। जिसने नहीं फिलअप किया उसके लिए भी नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है कि आप चाहें तो अट्ठाईस फरवरी के बाद से रीजनल सेंटर विजिट करके भी एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो एग्जाम फॉर्म फिलअप हो गया, डेट शीट भी रिलीज हो गया। नाउ अब हॉल टिकट कब रिलीज किया जाएगा? तो नॉर्मली IGNOU में जो हॉल टिकट होता है एग्जाम के लिए वो एग्जाम स्टार्ट होने के सेवन टू टेन डेज पहले रिलीज कर दिया जाता है। लेकिन ये जो बोला जाता है कि सेवन टू टेन डेज पहले रिलीज कर दिया जाएगा, इस पे IGNOU कभी भी स्टिक रहता नहीं है। कभी-कभी बीस दिन पहले रिलीज कर दिया जाता है, कभी-कभी दस दिन पहले रिलीज कर दिया जाता है, कभी-कभी तीन दिन पहले रिलीज किया जाता है। तो ये हमेशा वैरी करता है, डिपेंड ऑन द सर्कमस्टेंसेस और डिपेंड ऑन द सिचुएशन। इस सेशन में जो हॉल टिकट रिलीज किया जाएगा, जितना मुझे इंटरनली इंफॉर्मेशन मिल पाई है वहां से यही बताया गया कि चौबीस फरवरी को हॉल टिकट रिलीज कर दिया जाएगा। चौबीस फरवरी और पच्चीस फरवरी, ज़्यादातर चांसेस है कि चौबीस फरवरी को रिलीज कर दिया जाएगा और अगर चौबीस फरवरी तक रिलीज नहीं किया जाए तो पच्चीस फरवरी तक रिलीज कर दिया जाएगा, लेकिन उसके बाद लेट नहीं किया जाएगा क्योंकि आई मीन चार मार्च से एग्जाम स्टार्ट है। अट्ठाईस फरवरी के बाद से बोला गया है कि आप विजिट कर सकते हो अपने रीजनल सेंटर और अपना एग्जाम सेंटर चेंज कर सकते हो या एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हो, तो उनका भी I mean hall ticket release करना पड़ेगा। और एग्जाम सेंटर तो तभी चेंज हो सकता है ना जब आपका हॉल टिकट रिलीज हो जाए, क्योंकि हॉल टिकट रिलीज हो जाएगा तभी आपको पता चलेगा कि आपका एग्जाम सेंटर कहाँ पे पड़ा है, उसके बाद से उसको चेंज किया जाएगा। और जो भी मैं इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ वो कंसर्न डिपार्टमेंट से पता करके ही बता रहा हूँ। तो आप लोग चौबीस फरवरी तक वेट कर लीजिए, आइदर चौबीस फरवरी और पच्चीस फरवरी तक हॉल टिकट रिलीज कर दिया जाएगा। उससे लेट नहीं किया जाएगा, उससे पहले किया जा सकता है लेकिन उससे लेट नहीं किया जाएगा। और जब भी हॉल टिकट रिलीज किया जाता है तो IGNOU के मेन वेबसाइट पे अलर्ट वाले सेक्शन पे ही आप लोग को उसका लिंक प्रोवाइड कर दिया जाता है। और साथ ही साथ मैं अपने चैनल पे भी आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी हॉल टिकट रिलीज हो आपको इंस्टेंटली पता चल जाए और आप अपना हॉल टिकट डाउनलोड कर लो। एज ऑफ नाउ जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक हॉल टिकट IGNOU की तरफ से रिलीज नहीं किया गया है। एक्चुअली स्टूडेंट को गलत जानकारी या फेक इन्फॉर्मेशन इसलिए मिल पा रही है ना क्योंकि स्टूडेंट डायरेक्ट गूगल पे सर्च कर रहे हैं, तो गूगल पे सर्च करोगे तो वहां से तो गलत इन्फॉर्मेशन मिलेगा ही, क्योंकि गूगल खुद से थोड़ी ना बताता है। वहां पे तो आपको आई मीन डिफरेंट वेबसाइट का लिंक दे दिया जाता है जहां पे भी हॉल टिकट के बारे में इन्फॉर्मेशन दिया गया है। और बहुत सारे वेबसाइट पे गलत जानकारी दी गई है, फेक इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि डाउनलोडिंग अवेलेबल हो गया है वगैरह वगैरह, लेकिन अगर आप लोग क्लिक करोगे तो वहां पे शो करेगा अवेलेबल सून, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग को सर्च नहीं करना, डायरेक्ट IGNOU के मेन वेबसाइट पे जब आएगा तो यहाँ पे लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा और मैं अपने चैनल पे बताऊंगा, ठीक है। तो ऐसा टेंशन की बात नहीं है। और साथ ही साथ IGNOU की तरफ से जो हॉल टिकट का एक सेक्शन दिया गया वहां पे भी आप लोग को दिसंबर दो हज़ार इक्कीस शो करेगा। अभी एक्चुअली हो ये रहा है कि IGNOU की तरफ से जो अगस्त में Exam Conduct करवाया गया था उसका हॉल टिकट का जो पोर्टल है वो अभी भी एक्टिव है, उसको अभी भी डिसेबल नहीं किया गया है। तो स्टूडेंट डायरेक्ट इसी पोर्टल पे आ रहे हैं, अपने एनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम कोड पुट कर रहे हैं, ठीक है। तो आइदर उनको इस तरीके से शो कर रहा है कि hall ticket issue only for final year student, तो उनको लग रहा है कि अरे हम तो Exam देने के लिए एलिजिबल हैं, तो फिर ऐसा क्यों शो कर रहा है। ऐसा इसलिए शो कर रहा है क्योंकि ये अभी तक प्रीवियस ईयर का ही है, हॉल टिकट का ये जो पोर्टल है ये प्रीवियस ईयर का है। तो प्रीवियस ईयर तो यानी कि अगस्त में तो सिर्फ फाइनल ईयर के स्टूडेंट का Exam Conduct करवाया गया था, इसलिए अभी यहाँ पे इस तरीके से शो कर रहा है, ठीक है। अगर जब हॉल टिकट Release कर दिया जाएगा ना तो यहाँ पे दिसंबर 2021 शो करेगा, जो अभी यहाँ पे आप लोग को शो कर रहा होगा जून 2021। प्लस जो IGNOU का हॉल टिकट का पोर्टल बनाया गया ना, वहां पे स्टूडेंट को ये कंफ्यूजन हो रहा है कि यहाँ पे तो 21 फरवरी दिया हुआ है, that mean hall ticket Release हो गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक्चुअली IGNOU के हॉल टिकट पोर्टल का टाइमर इस तरीके से सेट किया गया ना कि जब आप लोग चेक करोगे उसी वक्त का टाइम शो करेगा। यहाँ पे देखो ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट पैंतीस सेकंड शो कर रहा है, फिर रिफ्रेश करोगे तो अड़तीस सेकंड, ठीक है। तो उससे कोई कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। जब हॉल टिकट Release हो जाएगा तो यहाँ पे दिसंबर 2021 शो करेगा और उस वक्त आपको अपने एनरोलमेंट और प्रोग्राम कोड पुट करना होगा, तब आपका हॉल टिकट कुछ इस प्रकार से Release हो जाएगा। ये मैं जस्ट डेमो के तौर पर बता रहा हूँ, ये जून 2021 टर्म Exam जो अगस्त में Conduct करवाया गया था उसी वक्त का हॉल टिकट है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका हॉल टिकट डाउनलोड हो जाएगा। वहाँ पे बस आपको अपने एनरोलमेंट नंबर, प्रोग्राम कोड पुट करना होगा और यहाँ पे आपका enrolment number, control number, name, आपका exam centre code, exam centre address और कौन कौन सा डेट पे आपका Exam होने वाला है वो सभी डिटेल यहाँ पे लिखा रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से हॉल टिकट आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन अभी तक Release नहीं हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया कि आइदर 24 फरवरी और 25 फरवरी तक हॉल टिकट Release कर दिया जाएगा। उससे पहले Release किया जा सकता है लेकिन उससे लेट Release नहीं किया जाएगा। तो यही सब था इस वीडियो में। दिसंबर दो इक्कीस टर्म Exam के लिए हॉल टिकट या कहें Admit Card कब Release किया जाएगा उसके बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा था और साथ ही साथ क्लैरिफिकेशन दे रहा था जो भी स्टूडेंट को गलत जानकारी या फेक इन्फॉर्मेशन दी जा रही है उसके बारे में। और हाँ, हॉल टिकट और Admit Card दोनों सेम ही होता है। कुछ यूनिवर्सिटी में हॉल टिकट बोला जाता है, कुछ यूनिवर्सिटी में Admit Card बोला जाता है, तो इसको लेकर कंफ्यूज मत होना। सो यही सब था इस वीडियो में। Thank you so much for watching this video. Have an awesome day. Thank you so much.